अर्च किया है फॉर्मूला बनाया हमने नहिनत लगा कर और कलीग ले गया प्रॉमूशन उसको छुरा कर जी हाँ दोस्तो आपके साथ भी ऐसा हो सकता है आपका फॉर्मूला को चोरी कर सकता है और वो कलीग भी हो सकता है या आपका क्लाइन भी हो सकता है तो अगर आपको आपके फॉर्मूला को बचाना है चोरी होने से तो चलिए यह विडियो देखिए फॉर्मूला हाईड करने क एक ट्रिक्स में आपको आज बताने वाला हूँ दोस्तो लादमो चैनल में आप सब कस्वागत है मैं हूँ सपीश चलिए शुरू करते हैं Excel के Amazing फीचर सिंखने के लिए दोस्तो मेरे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और इसके नोटिफिकेशन यहां से हटाने के लिए आप इससे कॉपी कीजिए और कॉपी करने के बाद पेस्ट में यहां पे वैल्यू बटन पे क्लिक कीजिए वैल्यू बटन पे क्लिक करने से यहां पे आपको दिखाए देगा कि यह वैल्यू replace हो चुकि यहाप भी formulas नहीं है लेकिन इस seat में आगे जाकर आपको कुछ modification ना करना है या फिर यहाँ पर कोई value change करने के बाद यहाँ पर change नहीं होना चाहिए ऐसा कुछ है यह seat आपका final हो चुका है तो आप इसे इस तरह से share कर सकते है क्योंकि यहाँ पर formula हैड होने के बाद यहाँ पर अगर आप कुछ value change करते हैं तो आगे कुछ भी changes होने वाला नहीं है तो इस तरह का formula हैड करने का tricks तभी यूज़ करिए जब आपका यह data final है या last है इसमें आपको कुछ edit नहीं करना है फिर directly share करना है आपके customer या client जिसकी भी साथ share करना है उसके साथ आप यहाँ आपसे directly share कर सकते हैं दोस्तों लेकिन अभी इसमें अगर आपको चाहिए कि editing मैं यहाँ पर undo कर देता हूँ Ctrl-Z यहाँ पर मैं प्रेस कर देता हूँ और इसे formula को वापीश शो कर देता हूँ यहाँ पर Ctrl-Z से मैं यह formula वापीश शो कर दिया है अब मैं चाहता हूँ कि यह formula यहाँ पर रहे यहाँ पर मैं change करूँगा तो relation भी sell का maintain रहे तो मैं करूँगा क्या? मैं करूँगा इन sales को जहाँ जहाँ formula रहेगा suppose मेरे sheet में बहुत सारी जोगा पर formula है तो formula फाइंड करने के लिए है ना हमारे पास एक tricks दोस्तो Ctrl-Z बटन प्रेस कीजिए Ctrl-Z में आ जाएगा go to और go to में यहाँ पर दिखा दे रहे आपको यह special button है special button पर क्लिक कीजिए special है, खास button है मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर एक बटन आ रहा है formulas आपको दिख रहा है यहाँ यह formulas पर check कीजिए बस यहाँ पर सब यहाँ पर tick रखिए इस तरह से और OK बटन पर click कीजिए अब दिखिए जितने भी formulas है वो automatically यहाँ पर select हो जाएंगे दोस्तों यह select हो चुके और इसकी properties मुझे lock चाहिए और इसके लिए क्या करूँगा मैं सबसे पहले मैं control 1 button प्रेस करूँगा control 1 button से आता है format cells दोस्तों अगर आपको यहाँ से चाहिए तो यहाँ पर format में format cells options है menu में से आपको यहाँ से मिल जाता है और यहाँ पर protection option मिल जाता है format cell में लाश में protection में आपको यहाँ पर hidden रखना है जो कि मैंने already रखा है यह check नहीं रहता है आप इसे check कीजिए और यहाँ पर check करने के बाद ओके कीजिए तो इसकी properties मैंने hidden कर दिये है अब मैं चाहता हूँ कि इन सेल्स में editing अला रहे है मतलब इन सेल्स में editing कर सकूँ क्योंकि मैं यहाँ पर editing करूँगा तो यहाँ पर formulas तो नहीं दिखा देगा लेकिन editing हो जाएगी दोस्तों formula तो हाइड होने आला है तो मैं इसके लिए क्या करूँगा सबसे पिले मैं Ctrl A बटन प्रेस कर दूँगा Ctrl A बटन प्रेस करने के बाद Ctrl A यानि कि Select All Sheet Ctrl A इस तरह से रहेगा दोस्तों पूरा sheet यह दिख रहा है आपको पूरा sheet सेलेक्ट हो चुका है अब मैं यहाँ पे format में जाँगा और lock sales जो नीचे options दिखाए दे रहा है format यह home tab में है यह notice कीजिएगा format में यहाँ पे lock sales जो options है मैं यहाँ से lock sales सब का हटा दूँगा अब यह lock sales हटाने के बाद होता क्या है कि आप protect करेंगे तो भी यह protect होगा नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे मैंने सबी का lock से सटा दिया है अब मैं इसको select करूँगा यह जो sales थी formula की या फिर ctrl z button trace करूँगा और formulas यहाँ पे वापीस दुबारा इस तरह से जितने भी formulas है मेरे तो sequential formulas इसलिए मैं इससे select कर सकता हूँ आपके formula का अलग जगा पे रहेंगे तो आप इस तरह से select कीजिए अब आप करेंगे यहाँ पे format में इसे lock इसे lock करना ज़रूरी है दोस्तों अब इसे मैं lock कर देता हूँ अब यह lock हो चुका है और इसकी properties भी हमने यहाँ से change कर दी अलड़ी जो की properties में protection में hidden मैंने रखा है यह मैंने आपको बता दिया है तो आपको क्या करना है समझ मैं होगा पूरे sales को unlock कर चुके हम यह lock पहले हटा दिया था मैंने यहाँ पे हटा दिया तो इसका lock on कर दिया जो formulas है तो formula select कैसे करना है उसको lock कैसे करना है उसको hidden properties कैसे करना है यह clear हो चुका होगा उमीद करता हूँ तो चलिए दोस्तों अब इतना हो चुका है तो अब हम करते इस worksheet को protect क्योंकि protect करने के बाद ही यह formula यहाँ पे lock होने वाला है इसमें मैं protect sheet कर रहा हूँ यहाँ पे मैं password दे रहा हूँ 123 कुछ भी password दीजिया लेकिन किसी को मत बताईएगा चलिए मैंने तो share कर लिए अपना password आप अपने ही लोग है इसलिए मैंने share कर दिया आपके साथ share करने में कौन सी बुरी बात है मिर ले यहाँ पे मैं ok button पे click करूँगा और यहाँ पे हो चुका है मेरा यह protect sheet अब मैं यहाँ पे sell change करूँगा relations यहाँ पे maintain है यहाँ पे change हो रहा है जो भी है formula यहाँ पे apply हो रहा है लेकिन मैं इस पे click कर रहा हूँ I am unable to see the formula yes nobody can see your formula दोस्तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे double click में करना चाहता हूँ कुछ भी करना चाहता हूँ यहाँ हो नहीं पाएगा यहाँ पे मैं formula नहीं देख पाऊँगा लेकिन यहाँ पे मैं sales में जरूर चेंज कर पाऊँगा क्योंकि मैंने इसे unlock रखे पूरे sales कौन lock रखे लेकिन यह lock है formula वाली sales तो formula वाली sales lock करने की tricks यहाँ पे आपको clear हो चुकी होगी दोस्तो बहुत काम की चीज है क्योंकि यहाँ पे अगर formula नहीं दिखाए देगा तो कोई आपको formula कॉपी नहीं करेगा जीहा ना रहेगी बास ना बचेगी बास होगी दोस्तो बिल्कुल सही और आप इसे देख लेना सीख लेना और practice करके मुझे बता देना कैसे लगी आज की tricks एक चुट इसी tricks थी लेकिन उम्मीद करता हो आपको पसंद आई होगी चलिए मैं मिलूँगा आपको कुछ और interesting session के अंदर लेकिन आप नए हो में चैनले ते तो subscribe करना ना बूलिए मैं पढ़ा तो XL XL MIS XL के काप interesting facts और XL BVA series भी मिलते हैं अगले session में सीखते रहो सीखाते रहो बाई-बाई दोस्तो आपको करे आरेला है अपून पंदा नहीं करना दंगा नहीं करना कर दूंगा मैं बर्ना तेरी ताय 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 फिच